श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये rashifal चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है। इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहा है। दोस्तों, चंद्रमा इस दिन आपकी कुंडली में दूसरे स्थान में रहेंगे, यानी धन भाव में रहेंगे। जी हाँ, ये चंद्रमा की पोजीशन काफ़ी अच्छी रहेगी। ये दिन आपके लिए बहुत बढ़िया जाने वाला है। व्यापारियों को व्यापार में काफ़ी मुनाफा होने की संभावना रहेगी। निवेश करने के लिए समय बिल्कुल सही रहेगा। इस दिन आप कहीं पर भी निवेश कर सकते हैं। धन से जुड़ा, पैसों से जुड़ा किसी भी तरह का आदान प्रदान आज आप कर सकते हैं। दोस्तों, ये दिन आपके लिए आर्थिक तरक्की के नए रास्ते खोल सकता है। ये दिन आपको आर्थिक तरक्की जरूर दिलाएगा। आपके खर्चे कम होंगे व आय ज्यादा रहेगी। फिजूल के खर्चे भी इस दिन होने की संभावना काफी कम रहेगी। नौकरी पेशा लोगों के लिए ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है। ग्रहमान आपके पक्ष में है, आपको मान प्रतिष्ठा मिलेगी। आपके कार्यक्षेत्र में वातावरण आपके अनुकूल रहेगा। सहकर्मचारियों का सहयोग आपको मिलेगा। आपके अधिकारियों से शाबाशी भी इस समय में आपको मिल सकती है। यानी आपका काम बहुत बढ़िया रहेगा, जिससे आपके अधिकारी आपसे प्रभावित होंगे। आपके कामों में मन भी लगेगा। बोनस या सैलरी बढ़त भी इस समय में होने की संभावना रहेगी। धन प्राप्ति के हिसाब से दिन आप ही के फेवर में है। अगर इस समय में नौकरी नहीं है तो प्रयास जरूर करें। ग्रह नक्षत्र अनुकूल है, लाभ जरूर मिलेगा। मनोवांछित नौकरी आपको इस समय में मिल सकती है। अगर स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो स्टूडेंट्स के लिए समय शुभ रहेगा। इस समय में महत्वपूर्ण फैसले ले और उस पर अमल करें, लाभ जरूर मिलेगा। जो भी फैसले लोगे वो सही साबित होंगे। आपके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी है तो ये समय आपके लिए बिल्कुल सही है। जो विद्यार्थी अपने परिवार से दूर रहते हैं उन्हें परिवार से मिलने का मौका इस समय में मिलेगा। यात्राएं होने की भी संभावना रहेगी। परिवार में कोई फंक्शन या कोई छोटी पार्टी होने की भी संभावना बनी रहेगी। अगर पर्सनल लाइफ की बात करते हैं, लव लाइफ की बात करते हैं तो लव लाइफ के लिए भी ये दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। पार्टनर से मिलना, घूमना फिरना, साथ समय व्यतीत करना, इन चीज़ों के लिए समय काफ़ी अनुकूल है। एक दूसरे के प्रति प्यार बढ़ेगा व संबंध अधिक मधुर बनेंगे। पार्टनर्स के बीच अगर पहले से ही किसी तरह की अनबन बनी हुई है तो वो अनबन जरूर दूर होगी। प्रयास जरूर करें, अनबन या किसी तरह की दूरियां है तो मिट जाएगी। दोस्तों, हर काम में इस दिन आपको कामयाबी मिलने के संकेत हैं। टेंशन नहीं रहेगा, सोच पॉजिटिव रहेगी। पेंडिंग कामों को भी पूरा करने के लिए समय अच्छा है, तो कोई पेंडिंग काम है तो इस समय में आप पूरा करने की कोशिश करें, वो काम पूरे हो जाएंगे। मैरिड लाइफ भी इस समय में मधुर रहेगी। पार्टनर्स एक दूसरे को अच्छे से समझेंगे। प्यार व शांति का माहौल आपके घर में, आपके परिवार में आपको इस समय में देखने को मिलेगा।
अगर स्वास्थ्य की बात करें, सेहत की बात करें तो ये समय आपके स्वास्थ्य के लिए भी अच्छे संकेत दे रहा है। जी हाँ, सेहत संबंधित कोई भी परेशानियां आपको नहीं सताएगी। पुरानी चल रही जो बीमारियां हैं उसमें भी आपको आराम मिलेगा। इस समय में आपकी सेहत बहुत अच्छी रहेगी, प्रसन्नता व आनंद में दिन व्यतीत होगा। दोस्तों, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, उसे और अच्छा बनाने की कोशिश करें। अपने फिटनेस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है, तो अपने फिटनेस पर, अपने रहन सहन पर, खान पान पर ध्यान ज़रूर दें। सुबह टहलना जारी रखें, एक्सरसाइज ज़रूर करें, सोच पॉजिटिव रखें और मन में हमेशा अच्छे विचारों को आने दें, क्योंकि हमारे मन में जो भी विचार बार बार आते हैं उन विचारों से ही हमारा फ्यूचर बनता जाता है। तो हमारे विचारों पर भी हमारा नियंत्रण होना काफ़ी ज़रूरी होता है। इस दिन सफ़ेद रंग का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा और 6 अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये rashifal चंद्र राशि पर आधारित है, लेकिन कभी कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके rashifal परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए rashifal को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों, सभी राशि के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बातें वीडियो में आगे बताई गई है, तो वीडियो आगे जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है। अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है। परंतु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाएं घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरअसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजें होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़ें नज़र नहीं आती। वह चीज़ें हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बनाकर रखती है, परंतु हम उसको नहीं देख पाते। इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारात्मकता फैलती है, जिसकी वजह से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वजह से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है। हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं। दोस्तों, काफ़ी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं भी जूते चप्पल फेंक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं। कुछ कुछ लोग तो घर के एंट्री के मेन डोर के सामने ही जूते या चप्पल डायरेक्टली उतार देते हैं। दोस्तों ध्यान रखें, जूते चप्पल हमेशा साफ सुथरे रखें और उनको उनकी जगह पर रखें, उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखें। अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है, वहां पर उन्हें रखें, साफ सुथरा रखें। जूते चप्पलों को उनकी जगह पर कुछ इस तरह से रखें कि वो देखने में भी अच्छी लगे। अगर वो चीज़ें देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनर्जी उत्पन्न होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। हमारे घर के छत के ऊपर जिन चीज़ों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के छत के ऊपर रख देते हैं। ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छत के ऊपर कबाड़ जमा दिखता है। जी हाँ, जो चीज़ें हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के ऊपर रख देते हैं, लेकिन वो चीज़ें तो काम में नहीं आती, हमारे जीवन पर वो चीज़ें बहुत ही गहरा निगेटिव इफेक्ट डालती है। इस वजह से घर के छत को पूरी तरह से साफ रखें, क्लीन रखें। साथ ही दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के ऊपर जाने के लिए जो सीढ़ियां हैं उन सीढ़ियों के नीचे जो जगह होती है वहां पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वो जगह ही ऐसी है कि सामान को खींची लेती है, वहां पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही। अगर हम सीढ़ियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नति होना बहुत ही मुश्किल है। साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे फूटे बर्तन, आईना, तस्वीरें, इलेक्ट्रॉनिक सामान, सोफा, कुर्सी, टेबल, पलंग, घड़ी, झाड़ू, गमला इत्यादि, तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंत ही बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परेशानी हो सकती है। आपको ये चीजें कंगाल बना सकती है। तो घर में ऐसी चीजों का मौजूद होना शुभ नहीं माना गया है। इससे धन की देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है। इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और जिस वजह से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। व्यक्ति के मन में चिड़चिड़ाहट होती है और छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीज़ों की वजह से अंधकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़ें, कूड़ा कचरा नहीं रखना है। दोस्तों एक और ख़ास बात है, हमारे घर में मकड़ी का अगर जाला है तो वो बिल्कुल भी शुभ नहीं है। जी हाँ, वो अशुभ माना जाता है। घर में मकड़ी का जाला होना अशुभ है। इससे आपके अच्छे दिन भी बुरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकड़ी अपना जाल शिकार को फंसाने के लिए बनाती है। हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा। तो दोस्तों कुछ ऐसे छोटे मोटे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशियां ला सकते हैं, तरक्की ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, माँ लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है। तो इन चीजों को जरूर आजमाएं। इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें। धन्यवाद।